हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू वंडर किचिन और मैं हू रुची खत्री और आज मैं आपके लाई हूँ एक बहुती स्पेशल स्नाक रेसिपी मटर पैटीज विद धावा स्टाइल मिंट चटनी ये स्टार्टर की तरह भी आप यूज कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं बनाना चलिए हम बनाते हैं हमारी मिंट चेटनी जिसके लिए मुझे चाहिए मिंट लीव्स इसको मैंने अच्छे से थो लिया है रो मैंगो जिसको पच्छा आम बोलते है छोटे-छोटे पीसिज में कट कर लिया है ग्रीन चिलीज सॉल्ट थोडी सी कर्ड लिया है मैंने जिंजर स्लाइस लिया है जीरा पाउडर लिया है तो अब हम इन सारे इंग्रेट्स को मिक्सी में डाल कर पेस्ट करेंगे और चेटनी बनाएंगे अब हम डालेंगे रोओ मैंगो चिरीज आप अपने टेस्ट के साफ से डाल सकते हैं मैंने फोर पीसेज डाले हैं सॉल्ट भी अपने टेस्ट के बादिंग डालेंगे हाफ टेबल स्पून मैं जीरा पाउडर डाल रही हूं हाफ टेबल स्पून मैं जिंजर स्लाइस डाल रही हूं और थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे मिक्सी में चर्ण करेंगे चटनी रेडी हो चुकी है अब हम जार से निकाल के इसे एक ग्लास बॉल में डालेंगे और आप लोग कोशिश करिए कि जब भी चटनी रेडी हो उसे ग्लास बॉल में ही डालें क्योंकि कोई भी खट्टी चीज तील या ऐलिमुनियम या पॉपर में नहीं डालनी चाहिए और अब मैं इसमें अट करूगी हो ठोडी सी कर लोगा टेस्ट विलकुल ठाबा स्टाईल चटनी के दे गाज इसमें मैं 2 टेबल स्कून कर्ड करूगी और अब मेरा secret ingredient जो चटनी का है वो एड़ करूंगी जो की है black pepper powder बहुत से लोगों को यह नहीं पता है कि black pepper powder help करता है एक तो चटनी का टेस्ट बहुत अच्छा होता है दूसरा यह easy होता है हमारे खाने को digest करने के लिए इसमें मैं half teaspoon black pepper एड़ करूंगी और हमारी यह mint chutney ready है mint chutney ready है तो अब हम चलेंगे mutter patties की preparation करने के लिए mutter patties बनाने के लिए हमें चाहिए six to eight pieces boiled potato एक गुल ब्रीट पीस अभी season नहीं है पीस का इसलिए मैंने frozen बाला लिया है यह फ्रेश नारियल ग्रेट करके मैंने लिया है रिफाइन ओल शुगर लेमन जूस चीरा काजू को मैंने चोटे चोटे पीसिस में कट किया है और किशमिश लिया है पहले हम इस potato में बाइंडिंग के लिए 3-4 टेबल स्पून पॉन दालेंगे और टेस्ट के एकॉडिंग नमक डालेंगे नमक मैंने टेस्ट के एकॉडिंग डाला है अब हम इस मैशर से यह पोटाटो को अच्छे से मैश करेंगे और इसका एक फाइन डो आटे जैसा रेडी करेंगे इसके बाद हम मुट्र पाट्प्ै और मतर से हम बनाएंगे यह थो डो रेडी हो गया है चरिए अब इसकी फिलिंग की हम त्यारी करते है अब हम मस्ट्र पाट्प्ै तक फिलिंग करेंगे मैंने कडाई गरम कर दी है इसमें एक टेबल स्पून मैंने ऑईल डाला है ऑईल थोड़ा सा गरम हो जाएगा इसमें हम जीरा डालेंगे और मिक्स करेंगे एक बॉल जो हमने मटर निकाल के रखे थे प्रीजर से तो डालेंगे और मिक्स करेंगे एक मिनिट पी आपको ऐसे ही चलाना है अच्छे से जब मटर मिक्स हो जाए तब हम इसमें सॉल्ट डालेंगे और और दो टी स्कून चीनी डालके इसे मिक्स करेंगे थोड़ा सा पानी डालके इसे दो-तिन मिनट के लिए दपके छोड़ देंगे मतर अच्छे से पख गए हैं अब ये जो ग्रेटेड हमने कोकोनोट रखा था वो हम इसमें धीरे-धीरे आड़ करेंगे और थोड़ा सा किश्मिश और चॉब्ड कैश्यू जो अमने करके रखे थे वो डालेंगे और दो टेबल स्पून लेमन जूस डालके मिक्स करेंगे सब कुछ जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा इसे थोड़ा सा ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे फिलिंग भी ठंडी वो चुकी है तो अब हम चलिए थोड़ा सा हाथ में रेफाइन डॉल लेते हैं और छोटी सी एक बॉल लेंगे जो हमने डॉब आलू का रेडि करके रखा है और उसको धीरे-धीरे हथ से इस तरह से शेप दे लेंगे यह जो उने फिलिंग रेडी की हुईयक है यह इसके अंदर डालैंगे और हाथ से धीरे-धीरे प्रेस करके इसका एक बॉल जीप बनाएंगे शेप रेडी करके रख लेगे और गरम-गरम फ्राइ साँ से दुटर हो चुटे हैं मैं इसे खुटर है este नहीं डालना है और बहुत जादा हमें रेड नहीं करना है बहुत ज्यादा रेड हो जाता है तो टेस्ट अच्छा नहीं रह जाता है भस थोड़ा सा जैसी रेड होने लगे हम इससे बहार निकालनेंगे मटर पाटी अब बहुत अच्छे से कलर में फ्राई हो गई है अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और प्लेटिंग करेंगे हमारी क्रिस्ि बड़ पाटि बेंडच ट्नी रेड़ी हो गई है अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंन आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें